अगर आप मेरा चंनल सिरू से फोलो करने तो आपको पताऊगा मैंने आपको एक्स्पायल प्रगामिंग की बारे में दो थिन प्रोग्राम भी पताय थे अगर आपने वो मेरे वीडियो नहीं देखे हैं तो उसकी link मैंने नीचे description में दे रखे वहाँ जागे बहुत देख सकते हैं और मैं आपको recommend भी करता हूँ कि पहले आप उन वीडियो को देखें वरना आपके समझ में नहीं है कि इस वीडियो के अंदर क्या हो रहा है तो आज की इस वीडियो के अंदर आप जाने की best file programming के अंदर methods कैसे बनाया जाते हैं अगर आप best file programming में इंटरेस्ट रखते हैं तो यह आपके लिए सबसे best platform है तो चलिए जलते हैं अपनी desktop के उपर हो शुरू रखते हैं ओके तो हम अपनी desktop के उपर आज सुगे हैं तो सबसे पहले आप अपना note pad open कर लेते हैं यहांसे अगर आपने पहले वाले वीडियो देखें तो आपको पता होगा कि कैसे शुरू क्या जाता है तो आपने नहीं देखें तो पहले आप वो देख लें उसके बाद में इस योडियो देखें तो simply पहले यहां पे अपने लेखते हैं add echo ओके यह लिखने के बाद में अब पहले ही अपन क्या करते थे कि सीधा directly यहांते कोई message दे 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 थे और वो रहन हो जाता था तो simply पहले हम यहां पर को message दे देते हैं जैसे suppose that echo and patch program okay उसके बाद में अब देखे method बनाने के निए simply आप क्या करें आप डबल लोगती है और उसके बाद में method का नाम लिखती है जो भी आप method देना चाहते है जैसे suppose that पहले हम लिख देता हूँ इसके बाद में इसको पोज कर देते हैं या से ठीक है तो हमारा फैस्ट मेथड बनके त्यार हुच का अब जिए यहीं से बी और इसके अंदर भी मेसेज देते हैं जैसे मैं दे देता हूँ एको फैसे को कर देते हैं पोज तो यह जो पाले के जो पहले लिखा हुआ जो टर्मिनल में लिखा हुआ है उसको हटा देगा और उसके बाद में हमारा ये यह code line run होगी और इसमें हमने message दिया है batch program तो यह हमारा message print हो गयागा उसके बाद में यह post हो जाएगा वहीं पर प्रोग्राम रुख जाएगा और जैसे हम उसको आगे continue करेंगे तो हमारा fast method call होगा best method के अंदर हमने क्या किया है best method एक message दिया है उसके बाद में यह वहीं पर रुप जाएगा और जैसी इसको आगे continue करेंगे तो यह सामने हमारा second method call हो जाएगा second method call होने के बाद में एक message और देते हैं यहां पर एको एंड प्रोग्राम ठीक है तो जैसी यह हमारा second method call होते ही हमारे सामने यह message इस प्रेंटों के आ जाएगा तो चली इसे run करते हैं और test करके देखते हैं कि क्या कुछ समिलते हैं वह मिलते हैं savage मैं desktop पर लेता हूं इसे savage type करती है all files और इसका कोई भी नाम देती है जिसे मैं देता हूं method अब प्रोग्राम को रन करके देखते हैं यह हमने क्या किया था कि पहले एक message दिया था patch program तो वो आगे इंटर की press करेंगे तो जैसे हमारा प्रोग्राम आगे बढ़ेगा तो हमारे सामने जो fast method यह call हो कि आजए और fast method के अंदर हम ने अपने message लिखा था यह देख सकते हैं यहां पर fast method के अंदर हमने message लिखा था जो ए नाम का जो हमारा method है उसके अंदर हमने message दिया था fast method और उसके बाद में पोज कर दिया था तो पोज आपर जहां पर भी लगाते हैं एक चीज़ और आपको बदा दो जहां पर भी आप करेंगे तो हमारा program होगा आगए उसके आगए तो वह run हो जाएगा और नहीं होगा तो यह प्रोग्राम खदम हो जाएगा तो enter की प्रेस करते हैं दुबारा से और जैसे enter की प्रेस करते हैं हमारे सामने जो second method था वह call हो गया गया देखिए second method और second method के बाद में हमने एक message ओर दिया था यहां पर end program simply जैसे second method यहां पर call हो जुका second method call होने के बाद में यह method जे बाहर निकल गयाएगा तो इसको एक keyhole मिलेगी और वो हमने क्या करती है यहां पर पोज यहां पर नहीं लगाया जैसा कि मैंने मेरे फैस्ट टूडियो के अंदर बताया था कि यह पोज लगाना जरूरी हो तो लास्ट में वरना क्या होगा कि प्रोग्रम थोड़ी दिर के लिए रन होगा उसके बाद में उत्मेटिक क्लोज जाएगा तो सिंप्ली हमने यहां पर क्या गया कि यहां पर बोज जू स्टेटमेंट उसका यूज नहीं किया इसको दो वाप्त से से शेव करते हैं और इसको रन करते हैं कि अगर आपका कोई प्रोग्राम रन नहीं हो रहा है या फिर कोई प्रोग्लम आ रही हो बैच प्रोग्रामिंग से लेटर तो आप नीचे कमेंटर बॉक्स में लिख सकते हैं मैं जल से जल दूंका आनस्वार देल हूंगा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें अपने दो जानस्ति किया है तो आकाटी वां Minouli यिद्या ह。 प्रोग्राम येच मेंटकार चाल्या हैं म κάнет घूंधी X झूसेजीग येच्छ